Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं advocate नवीन अंतेल। तो जैसे कि आपने टाइटल देख लिया होगा, तो आज मैं आपको Indian penal code I P C section तीन सौ दो जो कि मर्डर की होती है वो डिटेल में समझाऊंगा। ऑलरेडी एक वीडियो में बना चुका हूं I P C तीन सौ दो और I P C तीन सौ सात के ऊपर, लेकिन उसमें क्या है ना, आपको सही डिटेल में समझ में नहीं आया है। कईयों के क्वेश्चन आए हैं, कमेंट्स आए हैं, तो उनको भी मैं जो उनका जो डाउट है उनको भी मैं आज क्लियर करूंगा। और I P C तीन सौ दो को जो कि मर्डर किया उसको कति डिटेल में, और कैसे इसमें जमानत मिलेगी और कब इसमें जमानत नहीं मिलेगी और ये कब लगती है, ये बहुतों के डाउट है। कईयों का कहना ये भी है कि चालान पेश होने के बाद क्या जमानत मिल जाएगी, इसमें हाई कोर्ट से मिलेगी या सेशन कोर्ट से मिलेगी, तो वो है ना पॉइंट टू पॉइंट मैं डिटेल में समझाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले I P C तीन सौ दो Section जो कि मर्डर का होता है, यह तब लगता है जब हम किसी को जान से मारते हैं, ठीक है। एफ आई आर हो जाती है, एफ I R होने के बाद उसको अरेस्ट कर लिया जाता है। अगर वह भाग जाता है कहीं पे, मतलब अरेस्ट होने से पहले, तो उसको भगोड़ा भी साबित कर देते हैं, Police उसके पीछे भी लगती है। लेकिन अगर वो खुद पेश हो जाता तो उससे बढ़िया बात कुछ भी नहीं है, ठीक है। अगर पेश होने के बाद उसको Police क्या करेगी, चौबीस घंटे के अंदर अंदर उसको कोर्ट में पेश करेगी। कोर्ट में पेश करने के बाद उसको सीधा जेल के अंदर। अभी बात कर लीजिए, कईयों का मैसेज कमेंट ये भी आया था कि अगर झूठा नाम अगर दर्ज हो जाता है I P C तीन सौ दो में, वह बंदा था भी नहीं और फिर भी I P C तीन सौ दो में उसका नाम लिखा गया। और उसमें क्या ना कि अगर हमारे पास पक्के एविडेंस है, हम ये साबित कर सकते हो कि भाई उस टाइम पे वह नहीं था, तो हम उस एविडेंस को लेकर एस पी के पास या डी एस पी के पास जा सकते हैं। और अगर फिर भी बात नहीं बनती तो हम हाई कोर्ट का भी दरवाजा खटखटा सकते हैं। लेकिन अगर वह सच में उसके ऊपर I P C तीन सौ दो लगी और उसने सच में मर्डर किया, तो उसका जो प्रोसीजर होगा वो पहले आप सुन लीजिए, बाद में उसका ही प्रोसीजर आपको बताऊंगा। तो इसमें क्या ना, एफ I R होने के बाद वह जेल में चला जाएगा। फिर सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट बात ये रहती है, कईयों के मैं भाइयों के मैसेज थे कि एक या दो महीने में जमानत हो जाएगी या नहीं होगी। भाई एक या दो महीने में जमानत नहीं होती है I P C तीन सौ दो में मर्डर केस में। और अगर ये आप सोच रहे हो कि चालान पेश होने के बाद, जो कि नब्बे दिन के अंदर अंदर Police वाले को पेश करना पड़ता है, तो नब्बे दिन के अंदर चालान पेश होने के बाद अगर जमानत हो जाएगी सेशन कोर्ट से, तो सेशन कोर्ट से तब भी नहीं होगी, और हाई कोर्ट से भी तीन महीने के बाद जमानत नहीं होगी, क्योंकि फैक्ट देखे जाते हैं। अगर उसका बाई नेम नाम है एफ I R में कि उसी ने मर्डर किया है, तो वह फैक्ट डिसाइड करेंगे कि उसकी बेल होगी या नहीं होगी। लगभग क्या होता है ना कि फैक्ट के तौर पे भी बेशक फैक्ट में उसका कम रोल है, लेकिन उसके बावजूद भी बेल नहीं होती है हाई कोर्ट से, अगर आप ये सोच के बैठे हो तो। कई भाइयों का मैसेज था तो वो फिलहाल मैंने आपको क्लियर कर दिया है। और दूसरी बात कईयों का ये भी था कि कई बार क्या है ना कि मर्डर करने के बाद भी जो है पुलिस एफ आई आर नहीं आ, करती है। कहीं जैसे झगड़ा हो गया और पुलिस एफ आई आर नहीं करती तो उसका भी सॉल्यूशन है। जैसे कि हम दरखास्त दे के आते हैं, एक पुलिस क्या करती है ना, एक ए फोर का पेज दे देती है और उसको बोलती है कि चलो इस पे लिख दो अपनी सारी घटना, उसके बाद हम देखेंगे, इंक्वायरी करेंगे। लेकिन इंक्वायरी करती है लेकिन फिर भी उनके खिलाफ एफ I R दर्ज नहीं होती है, तो उस केस में भी हम D S P S P office के पास जा सकते हैं। अगर वहां से भी काम नहीं बनता है तो हम सी एम विंडो पर एक एप्लीकेशन लगा सकते हैं, उसके बाद भी हम ऊपर जा सकते हैं, जैसे डी I जी के पास, आई जी के पास, तो ऐसे हम कार्रवाई कर सकते हैं। और और कई का ये भी कहना है कि भाई कई वकीलों ने ये बोल दिया, कई मैं मेरे पास फोन भी आते हैं कहीं ना कहीं से, ज़्यादातर तो I P C तीन सौ दो और I P C तीन सौ सात से रिलेटेड ही आते हैं। तो उसमें मैं आपको क्लियर बता देता हूँ। कईयों का कहना ये है कि वकील साहब ने बोल दिया, फीस ले ली लेकिन काम नहीं किया। तो मैंने उनसे पूछा है कि भाई कितने दिन हो गए एफ I R हुए, बोलते हैं कि डेढ़ महीना हुआ है। भाई I P C तीन सौ दो में मर्डर केस में डेढ़ महीने में कुछ नहीं होता। तो उन्होंने ये भी कहा कि वकील साहब ये बोल रहे हैं कि एक बार चालान पेश हो जाता फिर उसके बाद हम जमानत लगाएंगे, यहीं से सेशन कोर्ट से ही हो जाएगी। देख भाई मैं आपको क्लियर बता देता हूँ कि मर्डर केस में अगर बाई नेम है ना तो चाहे चालान पेश हो जाए, चाहे एक महीने में हो जाए, चाहे दो महीने, चाहे तीन महीने में, उसके बाद भी हाई कोर्ट से भी जमानत आपको नहीं मिलेगी। अभी बात करते हैं कि कैसे बच सकते हो आप I P C तीन सौ दो से। अभी क्या ना, मर्डर हो गया, एफ I R हो गई, बंदा जेल में है और बेल भी लगा ली, हाई कोर्ट से भी बेल लगा ली, सेशन कोर्ट से तो रद्द ही होनी है, तो वहां से भी रिजेक्ट हो गई, हाई कोर्ट से भी, तो अब क्या करें। तो उसमें मैंने आपको पिछली वीडियो में भी आपको बताया था, अगर नहीं देखी तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, देख लेना। अभी भी आपको बता देता हूँ कि उसमें क्या है ना, जब गवाही होगी, चालान पेश होने के बाद, चार्जशीट पेश होने के बाद जब गवाही में डेट लगेगी और जो उस केस में गवाह है, है विटनेस है, तो अगर आप उनको मनाने की कोशिश करोगे, चाहे रुपया में या कैसे भी मर्जी आप उनको मनाओ, और उनको नुकसान पहुंचाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर नुकसान पहुंचाओगे तो खुद आपके केस में आपके खिलाफ जो केस है वो और ज़्यादा स्ट्रोंग हो जाएगा। तो उनको मनाओ। होस्टाइल का मतलब, होस्टाइल हम बोलते हैं कि भाई वह गवाही के टाइम पर होस्टाइल हो जाएगा। होस्टाइल का मतलब यही होता है कि कॉम्प्रोमाइज, कि वो आपके खिलाफ गवाही ना दे। तो जितने भी गवाह हैं इसमें, और हाँ इसमें जो पुलिस वाले की गवाही होगी वो कोई जरूरी नहीं है, उनकी गवाही मतलब इतना वैलिड नहीं मानते जज साहब, क्योंकि ज़्यादातर जो उसमें मेन गवाह हैं उनके घर के हैं, उन्हीं को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, तो उन्हीं को ज़्यादा मानते हैं, उन्हीं की गवाही को। तो यही है भाई, अगर आप उनको मनाओगे अच्छा रहेगा, होस्टाइल करवाओ। तो उसके बाद भी अगर आप ये सोच रहे हो कि होस्टाइल होने के बाद भी आप आपकी बेल हो जाएगी। हाँ, हम एक फैक्ट बन जाएगा, ठीक है ना, बेल होने का, लेकिन ये नहीं कि बेल हो ही जाएगी उसमें ही पक्का आपको ये नहीं है कि हंड्रेड परसेंट बेल मिलेगी, उसमें भी आपको चांस है, फिफ्टी परसेंट चांस है, फिफ्टी परसेंट नहीं है। और इसमें ज्यादातर क्रिमिनल केस में सजा ही होती है, लेकिन अगर होस्टाइल हो जाता है तो फिर उसमें फिफ्टी परसेंट चांस बन जाते हैं। गवाही अगर आप गिरवा देते हो अपने खिलाफ, जो गवाही है वो नहीं होने देते, तो उसमें फिफ्टी परसेंट चांस आपके बेल होने के, या जो छोटे मोटे केस हैं क्रिमिनल केस, जैसे कि I P C तीन सौ तेईस है, तीन सौ पच्चीस है, पाँच सौ छह है, एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, जो छोटे मोटे Section है, तो उनमें तो आपको मतलब हाँ अस्सी परसेंट आप बरी होके निकलोगे अगर होस्टाइल हो जाता है। लेकिन मर्डर केस में तकरीबन, लेकिन मर्डर केस में है ना फिफ्टी परसेंट चांस ही होता है। ये मत समझो ये मत समझो कि अगर आपके फेवर में गवाही दे दी है तो जज साहब उनकी स्पेशल माने नहीं, कुछ मर्डर तो किया है ना, बेशक गवाही आपके खिलाफ नहीं गई लेकिन मर्डर तो किया ना, तो उसमें आपको सजा हो सकती है, क्वेश्चन मार्क। और कितनी होगी वो जज साहब डिसाइड करेंगे। तो ये था मर्डर केस का क्लियर आपको बता देता हूँ। और जो वकील ये बोलते हैं कि भाई एक महीने में तीन सौ दो में जमानत करवा देंगे, बेल दिला देंगे, दो महीने में चालान पेश हो गया, तब भाई सिर्फ फैक्ट डिसाइड करेंगे कि आपका क्या रोल है। अगर आप बाई नेम आपका नाम है, आपने मर्डर किया है, तो आपको जमानत इतनी जल्दी नहीं मिलेगी। तो ये था I P C तीन सौ दो, और जो भाइयों के डाउट थे वो क्लियर कर दिए हैं। और फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, आप कांटेक्ट कर सकते हो किसी भी लीगल एडवाइस के लिए। और बहुत जगह से फोन आते हैं, राजस्थान से भी आते हैं, यू पी से, एम पी से, मतलब लगभग पंजाब, लुधियाना, सभी जगह से फोन आए हैं मेरे पास। तो उसके लिए मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई है ये। और फिर भी अगर डाउट है तो contact me. और <laughs> अगर यहाँ तक वीडियो आपने देख ली है तो लाइक किए बिना मत जाना, और अगर ऐसी ही आप वीडियो चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को क्लिक कर देना, ताकि अगर मैं अगली वीडियो डालूं तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलता हूं किसी दूसरी वीडियो में, टिल then bye bye, जय हिंद।